हेलो, देखिए आज एक नई वीडियो के संग मैं आपके संग फिर से हाजिर हूँ। तो देखिए जो हमारे पास दुपट्टे होते हैं पुराने हो जाते हैं और उन्हें हम ज़्यादा नहीं ओढ़ पाते, तो किस तरीके से उन्हें हम एक अच्छा सा लुक दें या उसे एक अच्छा सा जिसे हम ओढ़ सकें। तो इसके लिए देखिए हमने क्या करना है, जो हमारे पास पुराने बैंगल्स जो चूड़ी होती हैं वो होती हैं और उन चूड़ियों का भी हम कोई ज़्यादा यूज करते हैं नहीं। तो देखिए उन्हें दुपट्टे में इस तरीके से लगा करके दुपट्टे को हम एक नया लुक दे सकते हैं जिससे कि दुपट्टा बहुत सुंदर लगे। तो इस तरीके से दुपट्टे के जो कॉर्नर किनारे होते हैं नीचे वाले राइट साइड के, उसमें इस तरीके से हम चार चूड़ियों को रखेंगे और उसे इस तरीके से हमने सिलना है। देखिए गाइस किस तरीके से सिलना है, सुई से हम इस पर टाँके लगा देंगे जिससे कि ये यहाँ पर टाइट हो जाए। तो आप मशीन से भी कर सकते हैं चाहें तो, या फिर आप सुई से भी कर सकते हैं। मैं इसमें सुई से करूँगी और इस तरीके से आप, ये तो मैंने केवल बताने के लिए किया है, आप दुपट्टे के कलर की चूड़ियाँ ले सकते हैं। तो इससे आपका दुपट्टा बहुत सुंदर ऑर्गेनाइज़र बन जाएगा, जिससे भी आप जहाँ भी जाएंगे तो लोग यही पूछेंगे कि क्या ये आपने घर में बनाया है। तो देखिए इस तरीके से कोई कह नहीं सकता है, बिल्कुल मार्केट लेवल का लगेगा। इस तरीके से मैं इन चूड़ियों को भी इसी तरीके से इस पर फिट करूँगी। तो मैंने चारों चूड़ियों को इस तरीके से इस तरफ लगा दिया है और सेम इसी प्रोसेस को हमने दूसरी साइड भी कर लेना है। तो इसी तरीके से मैंने चार चूड़ियों को इस साइड भी लगा दिया है। चार चूड़ियाँ काफ़ी हैं, ज़्यादा में भी फिर वो वज़न ज़्यादा हो जाएगा। तो देखिए इस तरीके से इसमें एक सुंदर सा हम लुक देंगे। इसमें हमने चूड़ियाँ लगा दी हैं। अब हम जो नेक्स्ट है तो देखिए उसके लिए हमें क्या करना है, इसी से मैच करता हुआ कपड़ा या आप कंट्रास्ट भी ले सकते हैं। मैं केवल इसी का ले रही हूँ। तो देखिए इस तरीके से मेरे पास एक कपड़ा पड़ा था, इसी कलर का है सेम। इसे हम एक इक्वल शेप में कटिंग करेंगे और कटिंग करने के बाद हमने एक दो से ढाई इंच के बीच एक पट्टी टाइप की काटनी है इस तरीके से और इसके स्क्वायर पीस बनाने हैं। आप ढाई ढाई इंच पे ले लीजिए या तीन तीन इंच के ले लीजिए, लंबाई चौड़ाई उसकी बराबर। तो इस तरीके से हम इसे कंप्लीट करेंगे। अब हमने क्या करना है, इन्हीं टुकड़ों पर इसे इस तरीके से कटिंग कर देना है। चार चूड़ी हमने इस साइड लगाई है तो चार हमें इसके लिए चाहिए और चार जो हमने उस तरफ लगाई हुई हैं तो उसके लिए भी हम सेम इसी तरीके से कटिंग करेंगे। कटिंग हमने इस तरीके से करनी है।
तो इस तरीके से हमारी कटिंग देखिए कंप्लीट हो जाएगी। आप इस तरीके से ही स्क्वायर बनाइए, छोटे बड़े आप अपने अकॉर्डिंग रख सकते हैं। तो अब देखिए और चीज़ों को करते हैं साइड और किस तरीके से हम इस चूड़ी पे इसे लगाएँगे कि एक सुंदर इसे लुक और मिल जाए। तो देखिए हमने जो ये लिया है इसे हम इस तरीके से फोल्ड करेंगे एक बार और इस तरीके से हमने इस पर यहाँ पे हम इसे रखेंगे और इस तरीके से इस पे हम टाँका लगा देंगे। अब जब हम इसमें टाँका लगाएँगे ना तो आप इसे सुई से ही करेंगे। सुई से इसको इस तरीके से करें कि देखिए इस तरीके से हमने चारों में इसे हम इस तरीके से ही ज्वाइंट करेंगे और सेम हम उसी तरफ़ से इस तरफ़ के लिए भी इसे काटेंगे। अब देखिए हमने क्या करना है, इस तरीके से हम लेंगे और यहाँ पर आप इस पर दो दो टाँके लगा दीजिए। ये काफ़ी टाइटली होता है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है कि निकल जाए। इन दुपट्टों को हम रोज़ रोज़ ओढ़ते नहीं हैं, कभी कभार ही ओढ़ते हैं तो हमारे सेफ़ ही रहते हैं। तो इस तरीके से एक पे देखिए हमने इस तरीके से लगाना है और इसे टाइट करके इसकी कटिंग करनी है। सेम इसी तरीके से हम नेक्स्ट में भी लगाएँगे और इस तरीके से हम इसे पूरा कंप्लीट करेंगे। तो देखिए इस तरीके से ही मैं सेम सब में लगा लूँगी, सेम सेम और एक ही साइज़ के हैं मेरे सारे। तो इस तरीके से जब आप इसे कंप्लीट कर दें तो इस तरीके से बन कर के बहुत सुंदर एक सिंपल दुपट्टे को भी हम एक सुंदर सा आकार दे सकते हैं। तो इस तरीके से आप इसे कंप्लीट कर लीजिए। तो देखिए आप अब कैसा लग रहा है दुपट्टा, ये आप देख के खुद ही देखिए कि कितना सुंदर एक सिंपल दुपट्टे को हम बना सकते हैं। तो इस तरह आप भी अपने घर में जो बेकार पड़े दुपट्टे होते हैं उन्हें ऑर्गेनाइज कर सकते हैं। ये पार्टी वेयर दुपट्टे बन करके बिल्कुल रेडी हो जाते हैं। तो वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। Thank you.